स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। सो फाइनली आज के इस वीडियो में हम लोग क्लास ट्वेल्थ के उर्दू का तीन चैप्टर चैप्टर नंबर 27, 28 और 29 यानी कि 27, 28, 29 ये तीनों चैप्टर का कंप्लीट सोल्यूशन करने वाले हैं। यानी कि जितना भी Subjective questions इन तीनों चैप्टर से आप लोग के बुक में पूछे गए हैं वो सारे Subjective questions का कंप्लीट सोल्यूशन होने वाला है। यानी कि सारे Subjective questions का आंसर आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को कंप्लीट कराने वाली हूँ। तो जैसा कि आप लोगों को पता है, हर बार की तरह आज का ये वीडियो भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। स्टार्टिंग से लेकर अंत तक बिना स्किप किए देखते हुए आप लोगों को कंप्लीट करना है आज के इस वीडियो को और सारा क्वेश्चन आंसर कंप्लीट करना है। और ज़्यादा अब आप लोगों का चैप्टर नहीं बचा हुआ है, आज के इस वीडियो में उनतीस चैप्टर तक कंप्लीट हो जाएगा, तो बचा और ग्यारह चैप्टर। एक वीडियो में कभी तीन कभी चार, इस तरह कर करके हम लोग बहुत जल्द सारा चैप्टर कंप्लीट कर लेने वाले हैं। बहुत जल्द कंप्लीट होने वाला है, अब वो पल दूर नहीं है, ठीक है। तो बिल्कुल आप लोग तैयार रहिए और फिर इसके बाद से आप लोगों को ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कराया जाएगा। तो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन के लिए आप लोग एक्साइटेड है कि नहीं, कमेंट बॉक्स में लिखकर बता दीजिएगा। चलिए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और स्टार्ट करने से पहले आप लोग को क्या करना है, आप लोग को तो खैर पता ही है, वीडियो को लाइक और जितना ज़्यादा हो सके शेयर। चैनल पर अगर आप लोग नए नए आए हुए हैं, हमारे वीडियोस को पहली बार देख रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो तो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। अगर आप लोग चैनल को पहले से ही सब्सक्राइब करके रखे हुए हैं तो बस और कुछ नहीं करना है, वीडियो को लाइक करना है और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है अपने पड़ोसी, अपने दोस्तों के पास, जितने भी आप लोग के रिश्तेदार हैं, छोटे बड़े भाई बहन हैं, चारों तरफ शेयर कर दें, व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर कर दें, ताकि सभी लोग इस वीडियो का लाभ उठा सकें। तो now without any further delay let's go to start. तो जैसा कि आप लोग देख सकते हैं, क्वेश्चन यहाँ से स्टार्ट हो रहा है मुख्तसर सवालात से, यानी कि शॉर्ट टाइप क्वेश्चन से। सबसे पहले चैप्टर नंबर 27 का, उसके बाद से 28 और 29, एक एक करके हम लोग तीनों चैप्टर का कंप्लीट करेंगे, ठीक है। तो देखिए, सबसे पहला सवाल है कि मरसिया के अज्जाए तरकीबी क्या है, यानी कि मरसिया में क्या-क्या चीज़ें होना ज़रूरी है, ये आप लोग को बताना है। अज्जाए तरकीबी का मतलब वो चीज़ जो मरसिया में रहना ज़रूरी है, अगर वो नहीं रहेगा तो वो मरसिया मरसिया नहीं कहलाएगा, ठीक है। तो देखिए जवाब में लिखा गया है कि मरसिया की अज्जाए तरकीबी मुंदरजा ज़ैल है, यानी कि निम्नलिखित है। सबसे पहला है चेहरा, यानी कि इस हिस्से में अमूमन हमद, नात, मनक़बत और मुनाजात वगैरह तमहीद के तौर पर बयान किए जाते हैं। यानी कि सबसे पहला जो हिस्सा है वो है चेहरा, ठीक है, जो कि तमहीद के तौर पर इस्तेमाल किया जाता है। हमद लिख दीजिए या फिर नात, मनक़बत, मतलब कि स्टार्टिंग में हम नात अल्लाह ताला की तारीफ़ वगैरह की जाती है, या फिर प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ़ कर दीजिए। तो स्टार्टिंग का जो हिस्सा होता है वो है चेहरा। दूसरा है सरापा। इस हिस्से में मरसिया के हीरो के कद व कामत और खाल व ख़त वगैरह का जिक्र होता है, ठीक है। तीसरा है रुखसत। हीरो का हज़रत इमाम हुसैन से जंग में जाने के लिए इजाज़त लेना शामिल है, यानी कि यहाँ पर जो है ना मरसिया के अज्जाए तरकीबी में तीसरा है रुखसत, यानी कि हीरो का हज़रत इमाम हुसैन से जंग में जाने के लिए इजाज़त लेना। और चौथा है आमद, यानी कि हीरो का घोड़े पर सवार होकर शान और शौकत के साथ रज़मगाह में आना। और पांचवा है रज़िज़, यानी कि इसका भी होना ज़रूरी है, हीरो की ज़ुबान से अपने नस्ब की तारीफ़ और फ़न जंग में अपनी महारत का इजहार। और छठा है जंग, यानी कि हीरो को किसी नामी पहलवान से या दुश्मन की फ़ौज से बहादुरी के साथ लड़ना। और सातवां है शहादत, यानी कि हीरो का दुश्मन के साथ ज़मनी ज़ख्मी होकर शहीद हो जाना, यानी कि हीरो का दुश्मनों के साथ ज़ख्मी होकर शहीद हो जाना, ये सातवां है शहादत का। और आठवां है बीन, यानी कि हीरो की लाश पर उसके अजीज़ों ख़ुसूसन औरतों का रोना वगैरह। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। दूसरा सवाल है कि अनीस मरसिया में किस तर्ज़ तहरीर से काम लेना चाहते हैं? तो जवाब में लिखा गया है कि मीर अनीस के तर्ज़ तहरीर में सलासत, रवानी, शगुफ्तगी और फ़साहत के दीगर लवाजिम इस कदर नुमायाँ हैं कि उनके बयान करने और उनकी तरफ मुतवज्जह करने की कोई ख़ास ज़रूरत महसूस नहीं होती। ख़ुसूसन मीर के कलाम में फ़साहत इस दर्जा नुमायाँ है कि उनका कोई मुखालिफ भी इस हकीकत का इनकार नहीं कर सकता। वह दक़ीक़ और नाजुक ख़यालात को आसान लफ्ज़ों में इस तरह अदा कर देते हैं कि ज़ाहिर बीन निगाहों मज़, निगाहें मज़मून की जिद्दत और बारीकी तक नहीं पहुंच सकती। ये हो गया आंसर, यानी कि अनीस के मरसिए में किस तर्ज तहरीर से जो है ना अपने मरसिए में वो काम लेते हैं, ये आप लोगों को बताना था और ये जवाब में लिख दिया गया है। आगे बढ़ते हैं। तीसरा सवाल है कि इस अहद में सब कुछ है पर इंसाफ नहीं है, अनीस दर्ज ज़ैल वाला मिसरे क्यों रकम करते हैं, अपने सबक के हवाले से जवाब दीजिए। यानी कि ये मिसरा, ये जो लाइन है वो अनीस ने क्यों कहा है, आप लोगों को बताना है। तो जवाब में देखिए लिखा गया है कि पेश नज़र मिसरा इस अहद में सब कुछ है पर इंसाफ नहीं है, मीर अनीस के ज़ेर निसाब मरसिए के छठे बंद से माखूज़ है। इस बंद में शायर मीर अनीस ने अपने तई दुनिया की नाकदरी का शिकवा किया है। चुनांचे शायर खुदा से मुखातिब होकर कहता है कि आज की दुनिया में लोगों का ज़हन आलूदा हो चुका है, इस तरक्की याफ़्ता दुनिया में सब कुछ है मगर इंसाफ नहीं है। इस तरह इस मिसरे में शायर ने अपने साथ नाइंसाफ़ी का गिला किया है, गिला शिकवा सुनाए हैं अपने खुदा से। ठीक है, चौथा सवाल है कि मिसरों में लफ्ज़ों की तरतीब दुरुस्त कीजिए। यहाँ पर तरतीब बेढंग तरीके से कर दिया गया है और इसको आप लोगों को सही तरीके से सजाना है। जैसे कि सौ रंग का मजमून हो तो एक फूल से बांधो, इस तरह थोड़ा ना है, एक फूल का मजमून हो तो सौ रंग से बांधो, ये तरतीब तरीके से लिखा गया है। चमन नज़्म को गुलजार रम कर, जी नहीं, ये बेढंग तरीके से लिखा गया है। सही तरीके से, सही ढंग से क्या है, यारब चमन नज़म को गुलजार रम कर। उसी तरीके से सब कुछ है पर इंसाफ इस महद, इस अहद में नहीं है, नहीं नहीं नहीं, इस अहद में सब कुछ है पर इंसाफ नहीं है, ये है सही तरतीबवार जुमला।
आगे बढ़ते हैं, ये तो हो गया मुख्तसर सवालात। अब ये तवील सवालात यानी कि लॉन्ग टाइप क्वेश्चन है। सबसे पहला सवाल है कि अनीस फ़न में मरसिया के मेराज हैं, इस कौल की कबूल यारों में दलीलें दीजिए। अब यहाँ पर आप लोग को दलील देना है कि अनीस फ़न मरसिया के मेराज हैं तो कैसे। तो जवाब में देखिए लिखा गया है कि मीर बाबर अली अनीस को शायरी वर्सा में मिली थी। उनके दादा मीर हसन उर्दू के सबसे अहम मसनवी सहरुल बयान के मुसन्निफ़ हैं। मीर खलीक मीर अनीस के वालिद थे। मीर अनीस फैज़ाबाद में पैदा हुए। होश संभाला तो घर में मरसिया गोई का चर्चा देखा। मीर अनीस ने शायरी की इब्तिदा गज़ल से की, लेकिन बहुत जल्द गज़ल छोड़कर मरसिया कहने लगे। अनीस की सबसे बड़ी खूबी उनकी क़ादर अल कलामी है। अपनी इसी खूबी की बिना पर उन्होंने उर्दू मरसिया के फ़न को बाम उरूज पर पहुंचा दिया। इसीलिए दुनियाए शायरी में उन्हें फ़न उन्हें उन्हें को, ये देखिए उन्हें को लिख दिया, इसीलिए दुनियाए शायरी में उनको, यहाँ पर उनको रहेगा, उनको फ़न मरसिया की मिराज कहते हैं। अनीस के बारे में यह कौल सदफ़ी सद दुरुस्त है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। उसकी वजह यह है कि मीर अनीस नाज़ुक ख़यालात, लतीफ़ जज्बात और मुश्किल फ़लसफ़ा को सीधे साधे अल्फाज में इस बर्जस्तगी और बेतकल्लुफ़ बेतकल्लुफ़ी से बयान करते हैं कि हैरत होती है और फिर सुनने वाले के दिल व दिमाग पर जो असर पैदा करना चाहते हैं उसमें वह कामयाब रहते हैं। वाक़या निगारी पर अनीस को पूरी कुदरत हासिल है। वह किसी वाक़ये के सिर्फ़ उनकी जुज़ियात का बयान करते करते हैं जिससे पूरा वाक़या आँखों के सामने आ जाए। एक मसव्वुर अपनी तस्वीर में कहीं हल्के रंग का इस्तेमाल करता है और कहीं शोख रंग। शायर यही काम अल्फाज और जुज़ियात के इंतख़ाब से लेता है। बाज़ जुज़ियात को नज़रअंदाज़ कर देता है और बाज़ को अजमाली तौर पर बयान करता है। ज़बान व बयान के मामले में तो मीर अनीस का मुकाबला कोई और मरसिया निगार यानी कि कोई और मरसिया वो नहीं कर सकता। उनके कलाम में जो सलासत, रवानी, फ़साहत, बलागत और शगुफ्तगी है वह उन्हीं का हिस्सा है। दबिस्तान लखनऊ में रियायत लफ्ज़ी का इस्तेमाल किया गया है, लेकिन बहुत एतदाल और तवाज़ुन के साथ। उन अनीस के कलाम में यह सिफ़त कहीं ऐब नहीं है, बल्कि इससे बयान में और हुस्न पैदा हो गया है। वह जैसा भी ख़याल ज़ाहिर करना चाहते हैं उनकी मुनासबत से ऐसे अल्फाज का इंतख़ाब करते हैं जो अपनी आवाज़, अपने रब्त बाहमी और अपने मुताल्लिक़ात मानवी से इस ख़याल की कामिल तर्जुमानी करते हैं। इस तरह यह कहना बिल्कुल दुरुस्त है कि मीर अनीस फ़न मरसिया के मिराज है। हो गया आंसर। इतना ये बहुत ज़्यादा लंबा हो गया है। अगर आप चाहें तो यहाँ से लिखें, यहाँ से लेकर यहाँ तक, और उसके बाद से यहाँ पर स्टार्टिंग में जो है ना यहाँ से लेकर कहीं यहाँ तक लिख दें, बस आप लोग इसको काट छाट कर छोटा भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है और लिखने वाली बात नहीं है। अभी आप लोग फ़िलहाल समझिए, हर एक क्वेश्चन को मैं पढ़ दे रही हूँ और आप लोग सुनते और समझते चलिए, बाद में आप लोगों को हमारे द्वारा आंसर तैयार किया हुआ ही कराया ही जाएगा। देखिए दूसरा सवाल है कि मजहबी अंसुर की शमूलियत के बावजूद सिन्फ़ मरसिया का ज़वाल क्यों हुआ। जवाब में लिखा गया है कि मजहबी अंसुर की शमूलियत के बावजूद सिन्फ़ मरसिया का ज़वाल क्यों हो गया, इसके असबाब को जानने के लिए मरसिया की इर्तिक़ाई तारीख़ पर सरसरी निगाह डालने की ज़रूरत है। कारण क्या है, उस कारण को जानने के लिए मरसिया की इर्तिक़ाई तारीख़ पर सरसरी नज़र डालने की ज़रूरत है। यानी कि मरसिया की जब शुरुआत हुई, उसका विकास हुआ, उसकी हिस्ट्री पर नज़र डालने की ज़रूरत है। तो देखिए लिखा गया है कि दक्कन की सरज़मीन में सोलहवीं सदी के आगाज़ से ही उर्दू मरासी के आसार मिलने लगते हैं। सैयद शाह अशरफ बियाबानी की मसनवी नौसरहार को आम तौर से उर्दू का पहला मरसिया कहा जाता है। शाह मीर शाह मीर अंजी की वफ़ात पर बर बरहानुद्दीन जानिब ने एक मरसिया लिखा था। मोहम्मद कुली कुतुब शाह, मुल्ला वजी और नुसरती तीनों के दवावीन में मरसिया मौजूद हैं। मिर्ज़ा बीजापुरी ने वाक़यात करबला को करबला को बुनियाद बनाकर मरसिए लिखे और दक्कन के अहम मरसिया गो के तौर पर तस्लीम किए गए। दिल्ली में अठारहवीं सदी के इब्तिदा में मुतअद्दिद मरसिया निगार मिलते हैं, लेकिन सौदा की अहमियत सौदा की अहमियत इस वजह से सबसे ज़्यादा है क्योंकि उन्होंने मरासी के लिए मुसद मुसद्दस की हैयत का पहली बार इस्तेमाल किया। बाद के मरसिया निगारों ने इस हैयत को पसंद किया और तमाम मरासी का मोबेश गुज़श्ता दो सौ पचास यानी कि ढाई सौ बरसों में मुसद्दस की हैयत में ही लिखे गए। मरसिया के लिए सबसे ज़रख़ेज़ अवध की सरज़मीन साबित हुई, जहाँ ज़मीर दिलगीर, मीर मुस्तहसन खलीक और फिर अनीस व दबीर ने इस सिन्फ़ को तरक्की की इंतहाई मंजिल पर पहुँचा दिया। तो सबसे अच्छा सरज़मीन अवध की सरज़मीन साबित हुई, ठीक है। और अनीस व दबीर की कोशिशों से ही सिन्फ़ मरसिया मुल्क के तौल व अर्ज़ में फैली। इस उस दिनों असातिज़ा और उस ज़माने के नवाबीन ने मर मरसिया गोई और मरसिया ख्वानी के मुस्तकिल अहमियत के हामिल बना दिया। और मरसिया को ज़वाल पज़ीर होने के ख़ास दो असबाब थे। एक यह कि मरसिया को शहादत इमाम हुसैन और मसाइब अहल बैत को शेर में नज़्म करने का नाम मरसिया हो गया। इस तरह सिन्फ़ मरसिया ख़ास मौज़ू तक महदूद हो गया, जो इसके ज़वाल की फ़ितरी वजह है। यानी कि मरसिया का आप यूँ कह सकते हैं कि ख़त्म होने की, धीरे धीरे ख़त्म होने की ये सबसे पहला कारण है। और मरसिया के ज़वाल की दूसरी वजह यह हुई कि मरसिया के मौज़ू को महदूद कर देने की वजह से शिया हज़रात ने इसे इबादत और कार सवाब समझकर मरसिया लिखा। ज़ाहिर है कि सुन्नी हज़रात को इन अकायद से दिलचस्पी न थी, इसलिए इन हज़रात ने मरसिया निगारी को शियों के इबादत समझकर इस सिन्फ़ से इस सिन्फ़ से सर्फ़ नज़र कर लिया। ज़ाहिर है कि मरसिया को न वसीयत मिली, न वह कदरदां मिले। नतीजा यह हुआ कि सिन्फ़ मरसिया रफ्ता रफ्ता ज़वाल पज़ीर हो गया, यानी कि धीरे धीरे इसका वजूद जो है ना ख़त्म हो गया। तीसरा सवाल है कि अनीस की मंज़र निगारी पर एक मज़मून लिखिए। इनकी मंज़र निगारी पर आप लोगों को मज़मून लिखना है। जवाब में देखिए लिखा गया है कि मरसिया निगारी में मैदान जंग के वाक़यात का बयान हकीकत में वाक़या निगारी और मंज़र निगारी के ज़ुमरे में ही आते हैं, लेकिन चूँकि ये ख़ास बयान अनीस के यहाँ कसरत से मिलता है और इसके अक्सर मरसियों में जंग के मनाज़िर बड़ी तफसील के साथ दिखाई दिखाए गए हैं, इसलिए मीर अनीस को मंज़र निगारी के बाब में महारत हासिल है। मंज़र निगारी का कमाल अमूमन यह समझा जाता है कि मंज़र के लफ्ज़ी तस्वीर ही असली मंज़र से इस कदर मुताबिकत रखती है हो कि तस्वीर से असल का लुत्फ़ शामिल हो, असल का लुत्फ़ हासिल हो, लेकिन हकीकत में मनाज़िर की तस्वीर को बिल्कुल असली शक्ल में दिखाना शायर का कमाल नहीं है। बाकमाल शायर अपनी क़ुव्वत तख़य्युल से कुदरती मनाज़िर में ऐसा तग़य्युर कर देता है कि वह मंज़र बिल्कुल फ़ितरी तो नहीं रखता, मगर ख़िलाफ़ फ़ितरत भी नहीं मालूम होता और मंज़र का बयान असली मंज़र से ज़्यादा दिलकश और मुअस्सर हो जाता है। अनीस ने सुबह की रौनक, शाम का सन्नाटा, बहार का जोश, गर्मी की शिद्दत वगैरह मनाज़िर को अक्सर इस तरह बयान किए हैं कि उनके बयान में शायराना मंज़र निगारी का यह कमाल मौजूद है। अनीस जंग का नक्शा भी अपने मरासी में खूब खींचते हैं। पहलवानों की हैयत, उनकी आमद की धूमधाम, रिज़ का शोर और हरीफ़ों के दाव पेच खूब दिखाते हैं और इस सिलसिले में शमशीर ज़नी, नेज़ाबाज़ी, तीरंदाज़ी और शहवारी की इस्तिलाहों से अक्सर काम लेते हैं। हर्ब व ज़र्ब के कामों की ऐसी तस्वीर खींचते हैं कि मैदान जंग का नक्शा आँखों में फिर जाता है। तलवार की तारीफ़ के ज़िम्न में अमूमन शमशीर ज़नी के कमालात दिखाए जाते हैं, जो हकीकत में तलवार की नहीं, तलवार चलाने वाले की तारीफ़ होती है। इस खुसूस में भी मरसिया निगारी अनीस का कोई कोई नज़ीर नज़र नहीं आता है। ये हो गया आंसर। आगे बढ़ते हैं। चौथा सवाल है कि दर्ज ज़ैल अशार की तशरीह कीजिए। यहाँ पर एक शेर दिया गया है, इसकी तशरीह आप लोगों को कहना है कि वह गुलदस्ते मानी को नए ढंग से बांधूँ, एक फूल का मौजू हो तो सौ रंग से बांधूँ। इसी शेर का आप लोगों को तशरीह लिखना है। देखिए तशरीह कर दिया गया है यहाँ पर जवाब में कि ज़ेर नज़र शेर में अनीस के ज़ेर निसाब मरसिए के तीसरे बंद से माखूज़ है। इस शेर में शायर मीर अनीस ने इस हकीकत को वाज़ेह किया है कि वह अपने शायराना फ़नकारी के ज़रिए एक एक फूल के मज़मून को सैकड़ों तरीके से बांध सकते हैं। यहाँ उनकी रियायत लफ्ज़ी भी काबिल तवज्जो है। फूल की मुनासबत से रंग और गुलदस्ता जैसे अल्फाज का इस्तेमाल शायर ने किया है। इस शेर में मानवी गहराई इस कदर है कि इस शेर को ज़ेर निसाब मरसिया का मग़ज़ कहा जा सकता है। हो गया आंसर। पांचवा सवाल है कि दर्ज ज़ैल अल्फाज से जुमले बनाकर जिनसियत ज़ाहिर कीजिए।
यानी कि आप लोगों को यहाँ पर जेंडर बताना है कि कौन सा लफ्ज़ जो है ना वो मुज़क्कर है और कौन सा लफ्ज़ मुअन्नस है, यानी कि कौन सा लफ्ज़ स्त्रीलिंग है और कौन पुल्लिंग। तो देखिए यहाँ पर चमन, चमन हिंदुस्तान वतन के साथ मेरा चमन भी है। चमन क्या है? एक पुल्लिंग लफ्ज़ है। समुंदर, समुंदर का पानी खारा होता है, खारा, खारा होता है। तो समंदर भी जो है ना ये एक पुल्लिंग यानी कि मुज़क्कर लफ्ज़ है। मिट्टी, हिंदुस्तान की मिट्टी ज़रख़ेज़ है, यानी कि मिट्टी जो है ना ये स्त्रीलिंग लफ्ज़ है, यानी कि मुअन्नस लफ्ज़ है। जोश, तुम्हारा जोश काल दीद है, यानी कि ये एक मुज़क्कर लफ्ज़ है। चश्मा, इस गांव में पानी का एक चश्मा है, चश्मा भी एक मुज़क्कर है। बुलबुल, इस चमन में बुलबुलें परवाज़ करती हैं, यानी कि बुलबुल जो है ना ये एक मुअन्नस लफ्ज़ है। आब हवा, आब व हवा, यहाँ की आब व हवा मुतअद्दिल है, यानी कि आब व हवा क्या है, वो एक मुअन्नस लफ्ज़ है। शमशीर, ग़ुलामी में शमशीरी काम नहीं आती, यानी कि शमशीर जो है ना ये लफ्ज़ भी एक मुअन्नस लफ्ज़ है। अब यहाँ पर कुछ लफ्ज़ दिए गए हैं, इसका मुतरादिफ़ अल्फाज बनाना है। तो देखिए रब, रब का मुतरादिफ़ यानी कि एक जैसा अर्थ रखने वाला लफ्ज़ कौन सा है? परवरदिगार या फिर आका। रब बोलिए, परवरदिगार बोलिए, आका बोलिए, बात एक ही है। शमशीर बोलिए, तलवार बोलिए, फिर तेग बोलिए, बात एक ही है। फलक बोलिए, आसमान बोलिए या फिर सपहर बोलिए, बात एक ही है। फल बोलिए, मेवा बोलिए, फिर समर बोलिए, बात एक ही है। इनायत बोलिए, नवाजिश बोलिए, फिर मेहरबानी बोलिए, बात एक ही है। आगे बढ़ते हैं, सातवां सवाल है कि वाहिद से जमा और जमा से वाहिद बनाइए। साहब, ये एक वाहिद लफ्ज़ है, इसका जमा बना दिया गया है असहाब। इज़्तिराब, ये एक जमा लफ्ज़ है, इसका वाहिद बना दिया गया है तरफ, यानी कि इतराफ़ तरफ। हक्काम का हाकिम, खलक का अखलाक, हाल का अहवाल, आम का अवाम, रूह का अरवाह, उल्मा का आलिम, तस्वीर का तस्वीर। ये हो गया जो लफ्ज़ वाहिद थे उनका जमा और जो जमा लफ्ज़ थे उनका वाहिद बना दिया गया है। आगे बढ़ते हैं, चैप्टर नंबर 28 का ये क्वेश्चन स्टार्ट हो रहा है। सबसे पहला सवाल है कि रेहट के पानी से कौन कौन से काम लिए जाते हैं। जवाब में लिखा गया है कि रेहट के पानी से कई काम लिए जाते हैं। रेहट के पास एक नाली निकलती थी जो हौज़ में जाती थी। हौज़ बड़ा था और हर वक्त पानी से भरा रहता था। उस हौज़ के पानी से ईंटें भिंगाई जाती थी, गाढ़ा और चूना भी बनाया जाता था और दीवारों पर भी छिड़का जाता था। तो हौज़ का जो पानी था, यानी कि रेहट के पानी से जो रेहट के पानी को जो लाकर हौज़ में भरा जाता था, उससे ये सारे काम लिए जाते थे। ठीक है, दूसरा सवाल है कि रत्ता की मौत कैसे हुई। तो रत्ता एहसान दानिश के साथ रेहट पर काम करता था। रेहट का काम दरअसल बहुत मेहनत तलब था। उस काम को बैल किया करते थे, लेकिन बैल नहीं मिलने पर यह काम आदमी से लिया जाता था। रत्ता अपने घरेलू मजबूरी की वजह से रेहट चलाने का काम करता था, लेकिन कुछ ही दिनों के बाद उसके पेट में दर्द होने लगा, लेकिन मजबूरी थी, वह काम वह भी काम पर जटा रहा। आखिरकार वह तीन चार दिन तक काम पर नहीं आया। फिर मालूम हुआ कि उसे तीन चार खून के दस्त आए और बस दुनिया को खैराबाद कहकर चला गया।
तो ये हो गया रत्ता की मौत इस तरह से हो गई कि उसको दो तीन चार खून के दस्त आए और उसके बाद से उसकी मौत हो गई। तीसरा सवाल है कि एहसान दानिश अपनी यादगार के बतौर क्या छोड़ना चाहते हैं? तो जवाब में लिखा गया है कि एहसान दानिश अपनी यादगार के तौर पर पढ़ने लिखने से मुतालिक कई चीज़ें छोड़ना चाहते हैं, चूँकि वह जिस यूनिवर्सिटी में मज़दूर की हैसियत से काम कर चुके थे, फिर अपनी मेहनत से पढ़ लिख कर यह प्रोफेसर बने और उसी यूनिवर्सिटी में मुमतहिन बनकर आए तो उनको माज़ी की याद आई और वह चाहते थे कि मैं एक मज़दूर यूनिवर्सिटी बनाऊं और अगर ज़िंदगी ने मौका दिया और हालात मुआफ़िक रहे तो अपनी तसानीफ़ के अलावा वह एक आला मेयार की लाइब्रेरी कायम करेंगे और यादगार के तौर पर एक यूनिवर्सिटी भी कायम करेंगे। ठीक है, चौथा सवाल है कि मुसन्निफ़ थकान मिटाने के लिए क्या तरकीब करता है? तो मुसन्निफ़ ने थकान मिटाने के लिए अपना एक मामूल बना लिया था। जब वह रेहट चलाते चलाते थक जाता और काम से फ़ारिग हो होकर काम से फ़ारिग हो जाता था तो पहले पूरे बदन में अच्छी तरह तेल मालिश करता था, फिर पानी गर्म करता और उसी गर्म पानी से अच्छी तरह गुस्ल करता और इस गुस्ल से मुसन्निफ़ के दिन भर की थकावट जो है ना वो दूर हो जाती थी और जिस्म फूल की तरह हल्का और लतीफ़ हो जाता था। इन दिनों उसे महसूस होता था कि उसकी रगें तांबे की तारों में तब्दील हो गई हैं और बदन का गोश्त शीशे में बदल रहा है। ठीक है, यानी कि वो काफ़ी अच्छा महसूस कर रहे थे, ताकत ऐसा लग रहा था कि उनके अंदर आ रही हो। ठीक है, क्योंकि वो दिन भर जो है ना थकावट वाला काम करते थे, रेहट चलाने का काम, और रात रात में सारा काम ख़त्म होने के बाद जब शाम को आते थे तो वो वही क्या करते थे, तेल तेल से मालिश किया करते थे पूरे बदन पर और गर्म पानी से नहा लिया करते थे, तो सारी थकावट दूर हो जाती थी। चलिए यहाँ से स्टार्ट हो रहा है तवील सवालात यानी कि लॉन्ग टाइप क्वेश्चन। सबसे पहला सवाल है कि किन औसाफ की बिना पर एहसान दानिश एक मज़दूर से मुमतहिन के अहदे पर पहुँचे? यानी कि सवाल पूछा गया है कि कौन से वो खूबी थी एहसान दानिश के अंदर जो कि एक मज़दूर से वो एक एग्ज़ामिनर के पोस्ट पर पहुँचे, ये आप लोग को बताना है। तो देखिए जवाब में लिखा गया है कि एहसान दानिश का एक मज़दूर से मुमतहिन बन जाना आम आदमी की कहानी की तरह इंसानी जदोजहद की एक सबक आमोज़ कहानी है। गुर्बत की वजह से एहसान दानिश को मज़दूरी वर्से में मिली थी। अपने नानिहाल कांधला में मज़दूरी करने के बाद वह तलाश मुआश में लाहौर चले आए और मेमारों के साथ ईंट ढोने का काम करने लगे। मज़दूरी के बावजूद एहसान दानिश को पढ़ने लिखने का इस कदर शौक़ था कि जब मज़दूर आराम करते तो एहसान दानिश किताबों के मुताले में मसरूफ़ हो जाते। रफ्ता रफ्ता मज़दूरी से तरक्की करके मेमारी तक पहुँचे, लेकिन बाद में यह काम भी तर्क कर दिया। उन्होंने रंग साजी, दफ्तर की चौकीदारी, फसल की कटाई, बागबानी और कुतुब फरोशी वगैरह का काम किया। बाद में लाहौर के मोहल्ला फ़रंग में अपना ज़ाती कुतुब खाना मकतबा दानिश के नाम से कायम किया।
मेहनत व मज़दूरी के साथ मुताले के लिए वक्त निकाल लेना गैर मामूली हौसला और हिम्मत की बात है। फिर तंदुरुस्ती का ख्याल रखते हुए वर्जिश की तरह बदन पर तेल मालिश करता और गर्म पानी से गुस्ल करना आला मुकाम के जानिब परवाज़ की कोशिश है। मेहनत व मशक्क़त व मुसलसल जद्दोजहद ऐसे इंसानी औसाफ़ हैं जिनके सहारे एहसान दानिश ने दुनिया में अपने आला मुकाम पैदा किया और यादगार के तौर पर कई तालीमी यादगार भी छोड़े। यह तालिब इल्मों के लिए एक हौसला अफ़ज़ा काम है। ये सारी क्वालिटी थी जिसके बिना पर जो है ना एहसान दानिश एक मज़दूर से एक जो है ना एग्ज़ामिनर के पोस्ट तक पहुँचे। उनका दिन भर का जो है ना काम रहता था, दिन भर जाकर मज़दूरी किया करते थे। उसके बावजूद भी जो वक्त मिलता था बीच में लंच का, ठीक है, जो भी समय मिलता था, तो उस वक्त वो जो है ना गॉसिप करने के बजाय, बातचीत करने के बजाय वो क्या करते थे, पढ़ाई किया करते थे। मतलब किसी भी तरह से वो चाहते थे कि मेरा सपना पूरा हो। अब वो मज़दूरी का काम करते थे, फिर भी उन्हें अपने पढ़ाई का ख़्याल हमेशा अपने ज़हन में रहता था और वो पढ़ाई से बिल्कुल भी जैसे उगना होता है ना, उगते नहीं थे। वो हमेशा एकदम एक्साइटेड और मोटिवेटेड रहते थे, जिस कारण वो एक मज़दूर से एग्ज़ामिनर के पोस्ट तक पहुँचे। अब यहाँ पर कवायद से क्वेश्चन पूछा गया है कि दर्ज ज़ैल मुहावरात के मानी वाज़ेह करते हुए जुमले बनाइए। यहाँ पर मुहावरा दिया गया, इसका मानी आप लोगों को बताना है। दांतों में उंगली दबाना। दांतों में उंगली दबाने का मतलब होता है कोई हैरतनाक बात सुनकर तुमने दांतों में उंगली दबा लिया। दांतों में उंगली दबाना का मतलब होता है बहुत डर जाना। कोई हैरतनाक बात सुनकर तुमने दांतों में उंगली दबा लिया, यानी कि डर गए तुम। आँख आँख बचाना यानी कि खुद को बचाना। मैंने मेहमानों के एजाज़ में आँखें बच देखिए यहाँ पर बिछाना रहेगा, आँख बिछाना, ठीक है। बिछाना का मतलब होता है दिल कर, दिल खोल कर जो है ना रिस्पेक्ट देना, मेहमान नवाजी करना। मैंने मेहमानों के एजाज़ में आँखें बिछाई। बात को पी जाना, शरीफ लोग नापसंदीदा बातों को पी जाते हैं, यानी कि बर्दाश्त करना। आंसू पी जाना, सब्र करने वाले आंसू पी जाते हैं। खाक का पेउंदा लगाना, तो खाक पेउंदा लगा हुआ सामान टिकाऊ नहीं होता, ठीक है। अब यहाँ पर कुछ लफ्ज़ दिए गए हैं जिसका आप लोगों को ज़िद यानी कि अपोजिट वर्ड अपोजिट वर्ड बताना है। गहरा का तो उथला, बीमार का तो सेहतमंद, लतीफ़ का तो कसीफ़, आशना का ना आशना, शब का रोज़, हल्का का भारी, तारीफ़ का तौहीन। ये हो गया चैप्टर नंबर ट्वेंटी एट तक कंप्लीट। अब यहाँ से स्टार्ट हो रहा है क्वेश्चन चैप्टर नंबर ट्वेंटी नाइन का। सबसे पहला सवाल है कि बादशाह किस मिजाज का आदमी था?
जवाब में देखिए लिखा गया है कि बादशाह बहुत ही अच्छे मिजाज का आदमी था। वह नेकी और इंसाफ को पसंद करता था। उसकी नेकी की वजह से पूरे मुल्क में अमन व अमान कायम था। उसके नेक सिफत के वजह से अवाम बादशाह को बख्शज़ ताज बख्त, नेक सीरत और फ़रखंदा बख्त वगैरह अलक़ाब से पुकारते थे। कोई भी साइल जैसे ही कोई सवाल करता, फ़ौरन उसकी फ़रियाद सुनी जाती और उसकी ज़रूरत को पूरी की जाती। यहाँ तक कि पूरे मुल्क मुल्क के लोग उसे खुदा दोस्त के नाम से पुकारने लगे थे। और यही उसके हार का, उसके ज़िंदगी बर्बाद होने का सबसे बड़ा कारण बना कि वह नेक और इतना ईमानदार था। ठीक है, पूरी कहानी तो आप लोग पढ़े ही होंगे, ऑलरेडी मैं आप लोगों को पढ़ा चुकी हूँ। नहीं पढ़े हो तो लिंक इसी वीडियो को डिस्क्रिप्शन में डाल दिया जाए प्लेलिस्ट का, आप लोग ज़रूर चैप्टर को कंप्लीट कर लें। सौदागर ने बादशाह से क्या कहा? तो जवाब में लिखा गया है कि सौदागर ने बादशाह के साथ फ़रेब किया और कहा कि मैं एक ताजिर हूँ, काफ़िला बाहर उतरा है, मेरी बीवी को दर्द ज़ह हो रहा है, दाई की तलाश में देर से देर से गुदाई कर रहा हूँ, दाई मिलती नहीं है, आप बुज़ुर्ग आदमी हैं, मेहरबानी कीजिए और अपनी नेक बख्त बीवी को खुदा के वास्ते मेरे साथ जाने दीजिए ताकि मेरी बीवी को तकलीफ़ से निजात मिले। तीसरा सवाल है कि बादशाह की परेशानी क्यों बढ़ गई? तो बादशाह की परेशानी बेगम के खो जाने की वजह से बढ़ गई। सौदागर फ़रेब देकर बादशाह की बेगम को ले गया और काफ़िले के साथ दूर निकल गया। बादशाह दोपहर तक बेगम का इंतज़ार करता रहा, लेकिन जब बेगम नहीं आई तो सोचा कि खुद जाकर तलाश करना चाहिए, लेकिन माजरा क्या है। दोनों लड़कों के साथ लिया, यानी कि दोनों लड़कों को साथ लिया, तलाश में निकला, बहुत तलाश किया लेकिन सिवाय पाँव के निशान के सिवा कुछ नहीं मिला। बहुत दूर से आह गर्द उड़ती हुई देखी, मजबूरन बच्चों को साथ लेकर उसी तरफ चल दिया। चंद कदम चला होगा कि रास्ता भूल गया और परेशानियाँ बढ़ती चली गईं। और उसके बाद से रास्ते में दरिया मिला, वो आप लोगों को पूरी कहानी तो पता ही है। चौथा सवाल है कि बादशाह के बच्चे कहाँ गए? तो जवाब में लिखा गया है कि बेगम के तलाश में जब बादशाह अपने बच्चों के साथ चला तो एक दरिया के किनारे पहुँचा। दरिया में न पुल न पुल था न कश्ती भी थी। मजबूरन एक लड़के को दरबार के किनारे बिठाया और छोटे को कंधे पर, दरबार सॉरी दरबार में बोल दी, देखिए यहाँ पर एक बार फिर से मैं पढ़ दे रही हूँ। बादशाह के बच्चे कहाँ गए, ये सवाल पूछा गया है। बेगम की तलाश में जब बादशाह अपने बच्चों के साथ चला तो एक दरिया के किनारे पहुँचा। दरिया में न पुल था न कश्ती थी। मजबूरन एक लड़के को वो दरिया के किनारे बिठाया और छोटे को कंधे पर लेकर दरिया में उतर गया। अभी आधा दरिया पार किया था कि दरिया के किनारे वाले लड़के को भेड़िया उठा ले गया और वह चिल्लाया, मगर बादशाह ने जैसे ही उसकी तरफ देखा उधर उसके कंधे पर से बच्चा गिर गया। उसके बड़े लड़के को भेड़िया ले गया और छोटा बेटा जो है ना वो दरिया में डूबकर मर गया, यानी कि दरिया उसको बहा ले गई।
आगे बढ़ते हैं, तवील सवालात हैं। सौदागर ने क्या धोखा किया? तो जवाब में लिखा गया है कि बादशाह ने जब एक साइल के तलब करने पर अपनी फ़ितरी शराफ़त की वजह से ताज व तख्त उसके हवाले कर दिया और हुकूमत को छोड़कर वहाँ से हिजरत कर गया और नामालूम मंजिल की तरफ सफ़र करने लगा। कई दिनों पा पाया पा प्यादा सफ़र करने के बाद बादशाह अपने बीवी बाल बच्चों के साथ एक शहर में पहुँचा और एक मुसाफिर ख़ाने में क़याम किया। किसी तरफ उसके किसी तरफ से एक सौदागर मुसाफिर खाने में वारिद हुआ। बादशाह उसकी बेगम से मुलाकात किया। बेगम की गिरचा सफ़र सफ़र की थकी हुई थी, लेकिन उनकी खूबसूरती छुप न सही छुप नहीं सकी। सौदागर बादशाह की बेगम पर फ़रिफ्ता हो गया, यानी कि वो जो सौदागर था वो बादशाह की जो वाइफ थी उनकी बेगम, उस पर लट्टू हो गया और उसको हासिल करने का हेला सोचने लगा, यानी कि प्लानिंग सोचने लगा कि किस तरह से इसकी बेगम को लेकर भाग चला जाए। फिर बादशाह से सौदागर मुखातिब हुआ और नहायत मायूसी से कहने लगा कि मैं एक सौदागर आदमी हूँ, बाहर मेरा काफ़िला उतरा हुआ है, मेरी बीवी हामिला है, वज़ हमल करीब है, बच्चे की वलादत होने वाली है, मेरी बीवी को दर्द ज़ह मेरी बीवी दर्द ज़ह में मुब्तला है, देर से दाई की तलाश कर रहा हूँ लेकिन कोई दाई नहीं मिल रही है। आप बुज़ुर्ग और नेक आदमी हैं, मेरे साथ मेहरबानी कीजिए और बेगम को मेरे साथ जाने दीजिए ताकि उनकी मदद से मेरी बीवी को दर्द ज़ह की तकलीफ़ से निजात मिले, वरना मेरी बीवी मुफ्त में मारी जाएगी। सौदागर की चर्ब ज़बानी से बादशाह बहुत मुतासिर हुआ और सौदागर को सौदागर के धोखे में आ गया। उसके बाद से क्या हुआ? सौदागर ने जो बातें कही थी वह सब बातें फ़र्ज़ी थी और उसकी बातों का हकीकत से कोई वास्ता नहीं था। वह दरअसल उन झूठी बातों के बहाने से बादशाह की बेगम को अगवा कर लेना चाहता था। बादशाह नेक और शरीफ इंसान था, सौदागर के धोखे में आ गया और अपनी बेगम को उसके साथ लगा दिया। सौदागर ने बाहर जाकर बेगम को बहाने से घोड़े पर बिठाया और ले उड़ा, यानी कि लेकर भाग गया। बेगम भी सौदागर के हेले और फितने को नहीं समझ सकी और सौदागर के दाम में आ गई। आखिर जब बात समझ में आई तो खूब चीखती चिल्लाई, लेकिन उसकी गरियावज़ारी काम ना आई और वह सौदागर बेगम को लेकर बहुत दूर निकल गया, यानी कि बादशाह की बेगम को लेकर भाग गया, किडनैप हो गया। और ये लास्ट क्वेश्चन था।